हेलो एब्रीवन कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी अच्छे हैं और मैं आरोई आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ थैंक यू सो मच आप समने मेरे लिए इतना प्रेयर किया मुझे बहुत अच्छा लगा आप समने मुझे इतना प्यार किया मैं ठीक हूँ और थोड़ा मुझे कोल्ड हुआ है तो मेरी आवास थोड़ा डिफ्रेंट आएगी तो फ्लीज मैनेज कर लीजिएगा अच्छली मैं आज भी मतलब वीडियो नहीं डालने वाली थी थोड़ा अभी भी मेरी मतलब तव्यार डाउन है वट क्या करूं कि फैमिन जो हमारी है जो मुझे एनरजी आप लोगों की जो पिक हुई है और साथ में मुझे जो चैनलिंग हुई है वो पताना बहुत जरू में आ रही है रुद्र से मतलब है थोड़ा सा वो गुस्सी की एनरजी में है खासकर मैस्कलीन के लिए बहुत गुसा कर रही है खासकर वो जो अभी कॉंटक्ट में है एक दूसे से बाते कर रहे है आप दोनों क्योंकि जो हमारे मैस्कलीन है वो बिलकुल साइलेंट मोर में कुछ भी वो आपको रिप्लाए या कोई गुसा या फिर कोई रियक्ट नहीं कर रहे है और इसी चीज़ का फर्क जो हमारी फैमिलिन को पढ़ रहा है क्योंकि मैस्कलीन तो साइलेंट है लेकिन जो हमारी फैमिलिन है वो थोड़ा सा उग्र हो रही है या फिर रुद्र जार में आ रही है तो ऐसा मत करो फैमिलिन क्योंकि इसमें कोई कुछ अच्छा नहीं है क्योंकि जो आप गुसे सी किसी से सामने वाले को फोर्स करोगे तो उसमें क्या मिलेगा आपको या तो ज्यादा ज्यादा से ना मिलेगा या हां मिलेगा या ज्यादा से तुम्हें क् कुछ होगी, उस से भी आपपस दूखी हो जाओगे, तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको कुछ भी आर्गुमेंट नहीं करना है, कुछ भी उनको मतलब रियक्ट नहीं करना है, बस आपको आपते से बने रहना है और अगर बात करो इनर अगर्इब करें नियू मून entitled energy जो हम सब के लिए हुई है और खासकर कि न्यू पोर्टल की जो energy है वो एक्चल में energy इस तरह की है कि सबसे पहले तो आपको बहुत low feel कराएगी पिछले कल या परसों से आप फील भी कर रहे होंगे बहुत आपको लो में लेके जा रही है यानि बे बजा ही कोई बात नहीं है कोई कारण नहीं है लेकिन फिर भी आप बहुत लो में जा रहे हैं अब आप बोलोगे मैं ऐसा क्यों हो रहा है क्या हमें कोई negativity effect हो रहा है तो जी बिल्कुल नहीं आपको कोई भी negative effect नहीं हो रहा है अक्चुल में ये जो पोर्टल है टिपल फाइब जो पोर्टल है ये जो है इस बार का different portal है different से मतलब है कि ये energy पहले क्या था पहले आपको negativity के जो energy थी उसके affected होते थे अब आपको कोई effect नहीं हो रहा है अब क्या है कि आपकी जो body है जैसे मैंने पिछली वीडियो में काफी बार आपको जिक्र किया है कि जो आपकी body है साथ में जो आपकी energy है वो दोनों की energy जो आप बहुत टाइम से तालमेल बना रहे थे क्योंकि energy जब high होती है तो आपकी body pain होता है यानि कि body body में कुछ न कुछ issue होने लग जाता है या फिर आपकी जब body ठीक होती है तो आपका mind या फिर आपका soul उस चीज़ पे focus नहीं हो पाती है ना ही आप spiritual life में align हो पा रहे थे तो इसी की चलते हुए आप थोड़ा थोड़ा struggle करके आगे बड़े है यानि कि जैसे कि आप यह आपने पिछली energy को जेला है आप उनों energy से गुजरे है तो यह जो energy है पहले आपको खाली किया है खाली से मतलब है कि आपके अंदर जो भी भरा हुआ था जो energy आपने carry किये हुए थी वो सारी अब release हो गई है यानि कि एक तरह से new birth हुआ है हर soul का एक तरह से एक नया जन्व है एक नई energy है एक नया जोस कहलो या फिर एक नया रुख कहलो क्योंकि अब तक क्या था कि हमने कार्मिक्स को और बहुत सारे वर्डन थे हमारी लाइफ में और हमने जो masculine से जो मतलब हमीजा उन्होंने कुछ न कुछ कहा या उन्होंने टिगर दिया उन सब को हमने carry कि यह हुआ था हाला कि हम meditation कर रहे थे नर्वर्क कर रहे हैं उससे हम थोड़ा सा heal करने की कोशिस करते हैं पट कहीं न कहीं यह चीज़े क्या है कि हमारी life में अठ जाती है यानि कि पहले जब हम heal कर रहे होते हैं जब energy ठीक होती है तो हम उन चीजों पर से हमारा ध्यान हट जाता है हला कि वो चीज़ें हमेशा हमारे अंदर ही होती है लेकिन उससे क्या है कि वो ध्यान हट गया और हमारा ध्यान कहीं और चीज़गा पर लग गया लेकिन जब थोड़ा सा आप low में जाते हो या थोड़ा सा energy थोड़ा सा आपकी unbalance होती है तो पिछली सारी चीज़ें आपको याद आने लगते हैं पिछली सारी टिगर आपको याद आने लगते हैं पिछली सारी बातें आपको याद आने लगते हैं और यही कारण है कि आप उनको release नहीं कर पाते हैं और वो कहीं ना कहीं आपकी soul में रेकॉर्ड हो जाते हैं तो यह जो एनरजी है यह निदेटिवल 5 निकला लेकिन जो भी है वह यह है कि आपको पहले तो खाली किया जा अगरा है 10 का मतलब है, 5-5 का भी मतलब होता है कि आदा-ादा यानि कि half-half energy, half आपकी energy और half उनकी energy यानि आपके partner की energy और जब half-half energy एक दूसरे के साथ में है, तो आपका 5-5 लेवल पे यानि कि अपनी-पनी soul में जो आपने record किया है, अपनी-पनी journey में जो आपने record किया है, जो भी चीज करने ना करने से कुछ नहीं होगा, वो अपने आप ही automatically सारी चीजे रिलीज हो रही है, और रिलीज से मतलब है कि वो हील हो रही है, आप देख रहे होंगे अपनी environment में, जो कार्मिक्स आपकी लाइफ में है, या जिस वी energy vampire में आप रह रहे हैं, वो लोग जो आपको टिगर है कि अब आपके साथ में align में आ रहे है, align से मतलब है कि वो आपको अच्छी vibes दे रहे है, वो आपको टिगर नहीं कर रहे है, वो आपके साथ cooperate करने की कोशिस कर रहे है, यानि कि energy आपकी इस तरह से हो रही है, कि आपकी जो surrounding की चीजे है, वो आपको cooperate कर रही है, वो आपकी हो सकए रिलीज कर दो वो time था कि आप उनको release कर सकते थे सब कुछ release कर सकते तक है तो यह वो कर सकते दिन जिन ने yginnë by morecam किया वह एनर्जी से अपने बहुत अच्छे से बहुत पीसफूल के सात में अपनी पहा एनर्जी के सात में कमफ़ट रह पाते हैं अपने घर में जहां भी कहीं है इनको northern करें आप तो efयाब उन्हें केसे सात में वो आपने के सद्गी में ने कमफट रख पाते हैं क्या आप जो आपने के वा रिलीज की आपने माफी मैंगा यूनिवर्स और आपने उनको फोर गेव किया एक उस सबके लिए यूनिवर्स में आपको घंच इसे यह uценis किया और आप सबको उस अनर्जी से निकाल करके एक ऐसी इनर्जी में डाला है यानिकि कि आपने अपने अनर्जी को टैपिन किया है एक छीक आपको आपको शुष कर रही है तो है तक सब्सक्राइब लूट वाली है डिया शुष करेंधे हो रहे हैं कि अपके यह कम दो हमका है चरण से बर्सकार सकार्इब på स्चरोड नहीं घर सान 않은 तो वो एक तरह से इस तरीके से यानि बॉड़ी लेबल पर रिलीज हो रही है वो चीजे रिलीज हो रही है अगर आपका इस टोमेस में कोई मतलब अन्बैलंसिंग है या प्रॉबलम है तो आपके लिए मैसेज है या आपको वो चक्राज या आपकी बॉड़ी आपको इंडिगेट कर रही है कि आपको इस जगा काम करने की जरूरत है अभी जो आपके राइट टाइम आपको जो जिन चीजों पर फोकस करना है वो बॉ हील करने की जरूरत है आपको उनको अपनी अक्चल पावर से अपनी यूनिवर्स की डिवाइन लाइट से उनको हील करने की जरूरत है तो आप आपके लिए वो पॉर्ट यानि की पोर्टल है कि आपको जहां जहां आप अपनी लाइफ में श्टक्स है या फिर जहां जहां यह पूरी तरह से यह पूरी तरह से जो जो 55 का पूर्टल है यह पूरी तरह से आपको हीलिंग के लिए है यानि कि आपका कार्मिक के साथ में हीलिंग रहेगा साथ में जहां भी जिस जगह में हैं वहां आपको हीलिंग मिलेगी यानि आपको लव लाइफ के साथ साथ में यानि कि फैमिन और मैस्लीं दोनों ही सेम एनर्जी में होंगे सेम से मतलब है जब दोनों एक दूसर से कनेक्ट होंगे यानि चिक मैंने पिछली वीडियो में बताया कि मर्जिंग वाली एनर्जी और उस ताइम में एक चीज़ बताना भूल गई थी कि जैसे कि आप आपने ड्रीम में फील करते हैं या पर सोल लेवल फे फील करते हैं लेकिन यह राइट टाइम नाउ यानि कि अब जो टाइम है आपका यह है 3D लाइफ में मर्जिंग का उस टाइम में बीडियो में बताना पतानी कैसे मैं एड करना भूल गई थी लेकिन मैं यह बताने वा chemorrh git है जो लर्बेर आउंगी दोनों आपन आपना करम radio में करें हैं दोनों सोल पताई तो लेवल है उने इसक्ति आधे हैं यह फिले के लुग हो रही हैं लोगत कर रही है लेकिन गुस्ष्य के साथ में कर रही है अकर पीज़त से साहत में कर तकर यह से को एंदेस्ट होगा ताकि आप दोनों जल्दी से यूनियन के पेस में यानि दूनों सोल लेवल पर आप 3D लाइफ में मर्जिंग के में उस एनर्जी को क्रियेट करें लेकिन अगर थोड़ा से रहोगे तो आपको एनर्जी में थोड़ा डाउट रहेगा ठीक है हाला कि आप भी उस से हो सकती है उसे गुष्षे से करने से अच्छा कि प्यार से करो तो जैसे जैसे अब तक आप अपने स्टर्फ सबाइस दहरे दहरे चल रहे हैं उसी तरह से चलना है बिल्कुल भी अपने आपको डिस्ट्रक्ट नहीं करना है और जिनोंने इस टाइम एक्सल लिया है अपन पिसाथ अंब बीड और जो बहुत करोगे आप डिवाइन गाड की दुश्रे को कुछ बल भी रहे हो तो टिवाइन की मर्जी है और डिवाइन का काम रहे है थेका है थागर आपने उनको अपनी जीवन इस जहर्णी का रियालली बताई है कुछ शेयर किया है और उसके क्रेब कर दो नहीं नहीं है , लो भी आप बारे में सौचा भी बिल्कुल भी घबराना नहीं है, बिल्कुल प्रॉपर सुरेंडर करना है, क्योंकि यह एक्वल्टी की एनर्जी है, यानि कि एक तरह से 3D लाइफ में आपका यूनियन की एनर्जी है, तो यूनियन के लिए सबसे पहले यही है कि हमें अपना अपना रिलीस कर रहे है, अब तक हम रिलीस करते आए हैं, और जैसे मैंने पहले आपको बताया कि हीलिंग का टाइम है, तो इस टाइम आप दोनों की प्रॉपर हीलिंग चल रही है, तो बैलेंस में रहना है, जैसे ही यह healing proper हो जाएगी आप दोनों की पूरी तरह से यानि कि 3D life से mind, body, spirit तीनों की जब आपकी healing हो जाएगी तो आप दोनों 3D life में दोनों के एक दूसरे के सामने होंगे एक दूसरे के साथ में merging होगी आपकी body, mind, spirit तीनों ही आपके merging वारी face में होंगे तो यानि कि आप 3D life में union को create करोगे इस पोर्टल के बीच में तो इससे पहले यानि कि ये पोर्टल जो है आपको blessings भरा है, healing भरा है तो आपको peace create करना है, बिल्कुल भी नहीं घवराना है, बिल्कुल भी नहीं डरना है, थोड़ा सा आपको low जरूर feel होगा क्योंकि energy आपकी जो release हो रही है, उस बज़ा से आपको ऐसा लगेगा कि पता नहीं मुझे क्या हो गया है, मैं बहुत low feel कर रही हूँ, ये जो आप low feel कर रहे हैं, इसलिए क्योंकि आपने जो पहले बहुत सारा carry किये हुआ था, वो release हो चुका है, अब आपने अपको खाली किया है, अब आप अपने अपको open किया है, universe की energy को receive करने के लिए, universe की blessings को receive करने के लिए, और साथ में अपनी actual power को, या अपनी higher self को receive करने के लिए, आपने अपने आपको release किया है, या खाली किया है, जैसे आप जानते हैं कि एक glass को पूरा भर देने से, जब आपको energy मिलती है, जानी कि एक शाận से पहले हमें ऊसे खाली करना होता है, तब ही उसमें हम और energy डाल सकते हैं, और पानी डाल सकते हैं, तो universe की जो energy आपको मिलने वाली है, जो कुछ ने कुछ चाहिए होता है कोई ना कोई किलियो कोई ना कोई थौट जिसमें वो उलजा रहे हैं और इसी की बेस में हम एनर्जी को वेश्ट करते रहते हैं तो क्या है कि आपको पहले खाले किया गया है और उसके बाद जो आपको भरा जाएगा यानिकि यूनिवर्स की इसकी जो ब्लैसिंग्स है वो उससे आप कंप्लीटली फिल होने वाले हैं और जब यह फिल हो जाएगा तब अ 3D लाइफ में अपना पर्मानेंट हर्मनी यूनियोन को क्रियेट करने वाले हैं तो यह यह है आप लोगों के लिए बहुत प्यारी सी चानेलिंग आई होप आ वाली गुस्दा नहीं करना है और जो लो फिल कर रहे हैं बिल्कुल भी लो फिल ना करें वस्मेने आपको दो ही दो तीन चीजे हैं में अब को बता रहती है मदरर्व के साथ में करे रहना है उनके साथ में करनेक्ष्ण फ्यास यह मुत round कर सकती है और जितना आपको healing चाहि अपनी रूम में, नाइट में, मॉर्निंग में, दोपैर में, कभी भी जब तुमें टाइम मिले, तो धर्ती पे यानि की फर्ष पे लिज जाना है और अपनी मदर अर्थ को पुकारना है उनको प्रेयर करना है प्लीज मदर अर्थ मुझे हील करें कुछ नहीं बोलना सिर्फ प्लीज मा मुझे हील करो और मुझे जरूरत है या फिर आप बहुत हाई फील कर रहे हैं तो मा को बोलो कि मा मेरी एक्ष्टा एनरजी ले लो और मुझे बैलन्स करो तो इस तरह से मा के साथ में कनेक्शन क्रियेट करना है आई होप आप समझ गए होंगे तो या इसी के अपना ध्यान रखें खुश रहें और इस पीस्फूल एनरजी को क्रियेट करते रहें और बाकि जो चला गया है उसे जाने दें लेटको करें माफ करें और माफी दें सबको और यही जरनी का मतलब है कि यहां कुछ विक पर्मानेंट नहीं है हमें यहां से जाना होता है तो अब टाइमिंशन में टाप इन कर पाओ तो इन सब चीजों को जाने दो क्योंकि वहां अगर आप अठकें